वेल्कम बैक फिर्सकुल हेल्दी मॉर्निंग अच्छा जी अब हम बात करने वाले हैं मलेरिया पर उस पर बात करने से पहले एक पैकेज है हमारे बास पहले आप उचल के देखें फिर हम मलेरिया पर बात करने हैं मलेरिया की मर्स पराने जमाने से चली आ रही है सबसे पहले डाक्टर लेरोन ने मलेरिया के जरसीम का पता लगाया लेकिन डाक्टर रास ने दरियाफ किया कि मलेरिया का सबब एक खास किसम का मच्छर है जो जरसीम इनसानी जिसम में दाखिल करता है इस मादा मच्छर का नाम एनको चाधा है जब ये मच्छर इनसान को काटता है तो अपने जहरीले जरासी इनसान के जिसम में दाखिल करता है जिस से मतासर शख्स की कोडे-मताफित कमजोर पढ़ जाती है और इसको मलेरिया हो जाता है मलیریया एक इनसान से दूसरे इनसान को लग जाता है इसलिए ये एक मुतादी मर्स है मलेरिया दुनिया के हर मुलक में पाए जाता है खासकर मीडल इस, एशिया और अफरीका के ममालिक में ज्यादा लोग इस मुजी मर्स का शिकार होते है मलیरिया की वजह से हर साल तक्रीबन 10 से 12 लाग अमवात होती है पाकिस्तान में इस मर्स को खत्म करने के लिए हकूमत हर मुम्किन कोशिश कर रही है एक बेनुल अक्वामी अदारा बराय सहत के मताबिक साल 2010 में 1,28570 जबके साल 2008 में एक लाग 24,054 मलेरिया कैसे रिजिस्टर्ट किये गए जी वे आपने एक पैकेज देखा जो मलेरिया के बारे में बहुत यह आपको एक सुपरफेशली बता जाके मलेरिया है क्या अब हम ज़रा इसको जी डिटेयल में डिसकास करते हैं तो माम सबसे बहुते हैं कि मलेरिया इस टाइप ओफ फीवर, राइट? यह अची जाएप पैरसाइट ऐसे टाइप पैरसाइट मलेरियाल पैरसाइट हमारी बाडी में किस-किस तरह इंटर हो सकता है तरह सब्सक्राइब के जो पैरसाइट यह जो जरासीम है ये एक खास खिसम के मच्छर होते हैं जिसे भी आपकी डॉक्यमेंटरी में दिखा रहे थे इसको एनाफलीज मॉस्किटो कहते हैं उसकी फीमेल एस्पेशी उसके अप गट्स में होते हैं उसके अंदर होते हैं तो जब ये मच्छर काटता है तो मलेरिया के जरासीम फिर खु प्लाइब करते हैं और जब वो आर्वीसी तूटते हैं तो उससे ये होता है कि अनीमिया हो जाता है खुन की कमी होती है और तूट फूटने के अमल के बाद जो एक तरह का जो इस प्लीन है जो तिली है वहां जाके ये तूट फूटने का अमल ज्यादा बढ़ता है इसकी जैसे तिली भी बढ़नी शुरू हो जाती है तो मलेरिया में जो ये बखार होता है जब ये आर्वीसी के अकल ये टूटते हैं और ये मलेरिया के पेरिसाइट रिलीज हो जाते हैं बलड में तो उस वक बखार होना शुरू होता है और सर्दी लगके अमूमन बखार होता है अगर यह जरूरी नहीं है कि हर दफा सर्दी लगे, बखार होना, बखार जो है बढ़ जाता है, बाद अखात इवनिंग राइज होता है लेकिन इस सच कोई पैटर्न नहीं है, जैसे और बखारों का होता है, तो उसके बाद दूसरी अलामत एक तो बखार है, जो अकसर बहु यह ज Texas is a multiple disorder, जैसी कि लिया बयुए मालेया है। उसके बाद सबस्सें कोज़ए जाता है उसके बाद बहूरे है यूरीन के इंफेक्शिन और बहुक्वे थासे मैं, इसको कि एक हूरी तो इवन डाबलो-अच्शो का भी यह है कि आप इसको मलेरियासमचचच. तो दूसरी अलामत जैसे में बताया है कि खुण की कमी हो जाती है क्यूंके मलेरिया के जरासीम का हमला डिरेक्ली खुण के सुर्ख कल्याद पर होता है जिसको इसको आरबी-सी कहते है। खुण की कम जो होती है जो घाइधोती है तो प्रिषग का पूलेज़ को अपने लमाद जाहिर उनने होते है तρηबेधिन फिर इस ओर हो जाता है ज़ाता है कि अच manner ब्रियविदिंग में छोटी है जिसको हम ब्लेटलिट केहते है वह भी के assuming- अप्रेती मुझें, डिरिधिंग, डिर्स बाखरो, अवालुकती हम और। में उलामाट बहुरीरिंग उपकु मैं आनेती है इन्म के नाथicias। उने एफ लकुछती है।